हाय एवरीवन, आज मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ fish curry बनाने का बहुत ही इजी तरीका और नया तरीका जो शायद ही आपने कभी ट्राई किया हो। और ये जो फ़िश है वो बनाने वाली है मेरी जो मेड है, वो जो कि बिहार से बिलोंग करती हैं, वो बनाएगी। और ये बहुत ही लाजवाब बनी जब मैंने इसे खाया, देख के ही मुंह में पानी आ रहा होगा जिन लोगों को fish curry बहुत पसंद है। तो एक बार इस तरीके से ट्राई करिएगा, आपको बहुत पसंद आएगी। मेरी फैमिली को तो ये बहुत ज़्यादा पसंद आई और तरीका भी बहुत आसान था, पर देखने में जितनी सुंदर लग रही है ना, उससे कहीं ज़्यादा ये टेस्टी है। अगर आप भी इस fish curry को ट्राई करना चाहते हैं तो वीडियो को पूरा देखिएगा।
हाय एवरीवन, मैं गीता वर्मा geetakinnu Recipes Hindi में एक बार फिर से आपका बहुत बहुत स्वागत करती हूँ।
तो यहाँ पे सबसे पहले गैस पे हमने एक तवा रखा है जिसके ऊपर एक टेबलस्पून मैंने साबुत धनिया डाला है और चार टेबलस्पून हम यहाँ पे पीली वाली सरसों डाल रहे हैं। आठ से दस लाल मिर्च साबुत डालेंगे। एक टीस्पून के करीब यहाँ पे काली मिर्च साबुत। इसे हम धीमे धीमे आंच पे एकदम लो फ्लेम पे हमें इसे भूनना है दो मिनट के लिए। अभी कुछ चीज़ें मैं इसमें और डालने वाली हूँ। तो यहाँ पे एक टीस्पून हमने डाला है जीरा और यहाँ पे जो लहसुन है वो ज़्यादा जाएगा तो वन फोर्थ कप के करीब मैंने यहाँ पे लहसुन डाल दिया है। अब दो मिनट इसे धीमी आंच पे पका लेंगे। तो यहाँ दो मिनट हो चुके हैं, अब इसे ठंडा होने के लिए छोड़ देते हैं। अब यहाँ पे हमने ली है एक किलो रोहू फ़िश। आप कोई सी भी फ़िश ले सकते हैं, ज़रूरी नहीं है, मैंने रोहू ली है और इसे चार से पाँच बार अच्छे से धो लिया था। अब इसके ऊपर एक टेबलस्पून मैंने हल्दी डाली है, साथ ही नमक डालेंगे। नमक थोड़ा सा ज़्यादा रखेंगे तो फिर ज़्यादा अच्छे से फ्राई होती है, काफ़ी अच्छे से क्रिस्पी हो जाती है। इसे मैं अच्छे से कोट कर लेती हूँ और चलते हैं इसे फ्राई कर लेते हैं। फ्राई करने के लिए मैंने यहाँ पे सरसों का तेल लिया है जिसे तेज़ गर्म कर लिया है, धुएंदार। अब इसके अंदर हम इस तरह से पीसेस डालते जाएंगे फ़िश के और बहुत ज़्यादा भरेंगे नहीं क्योंकि टूटने के चांसेस होते हैं। तो थोड़ा थोड़ा करके फ्राई करेंगे, जल्दबाजी की कोई ज़रूरत नहीं है। तो यहाँ पे इसे हमें हाई फ्लेम पे फ्राई करना है और इसे ज़्यादा छेड़े नहीं, ज़्यादा छेड़ेंगे ना तो फ़िश के पीसेस टूटने का डर होता है और जब टूट जाती है ना तो फ़िश का सारा मज़ा किरकिरा हो जाता है। तो ज़्यादा नहीं छेड़ना। जब लगे कि हल्का मतलब अच्छे से गोल्डन ब्राउन हो गया नीचे से, तभी इसे इस तरह से आराम से पलटें। तो यहाँ पे मैंने एक बार इसे पलट दिया था। अब देखिए इसका जो कलर है ना वो एक तरफ से बहुत अच्छे से गोल्डन ब्राउन हो गया है। अब इसे फिर से पलट देते हैं और इसे बहुत ज़्यादा बीच-बीच में नहीं छेड़िएगा, इसे हाई फ्लेम पे इस तरह से पकने दीजिएगा। यहाँ पे आप फ़िश को देख के ही समझ सकते हैं कि ये कितनी ज़्यादा क्रिस्पी हो गई है, कितना ज़्यादा अच्छा कलर आ गया है, बहुत अच्छे से गोल्डन ब्राउन हो गई है और काफ़ी ज़्यादा क्रिस्पी हो गई है।
जब इस तरीके से हम फ्राई करते हैं ना तो फ़िश का टेस्ट बहुत ही लाजवाब आता है। तो इस तरीके से ही आपको फ्राई करना है। इसे हाई फ्लेम पे, गैस को लो मत करिएगा, नहीं तो क्रिस्पी नहीं होगी। अब बाकी के बचे हुए पीसेस भी डाल देते हैं। तो दो से तीन बार में हम इसे फ्राई करेंगे, एक बार में सारा नहीं डालेंगे। सेम इसी तरीके से हम फ़िश को फ्राई कर लेंगे। तब तक यहाँ पे मसाला ग्राइंड कर लेते हैं, जो हमने तवे पे भून के रखा था वो ठंडा हो चुका है। उसके अंदर हम एक कप पानी डालेंगे और इसे बिल्कुल बारीक पीस लेंगे। जितना बारीक आप पीस सकते हैं ना उतना बारीक आप इसे पीसना है। मैं आपको दिखा देती हूँ। तो यहाँ पे मैंने मसाले को ग्राइंड कर लिया, इसमें काफ़ी सारा पानी लग गया था पीसते टाइम। तो यहाँ पे देखिए बिल्कुल बारीक पेस्ट तैयार किया है। मोटा मोटा रहेगा ना तो मुंह में आएगा वो बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगेगा, इसलिए जित कोशिश करें जितना बारीक पीस सकते हैं उतना बारीक पीस लीजिएगा। और यहाँ पे देखिए हमारा सेकंड बैच भी फ्राई हो चुका है, कितने अच्छे से कलर आया है, एकदम क्रिस्पी हो चुकी है। तो इसे आप ऐसे भी खा सकते हैं, चटनी के साथ बहुत ही टेस्टी लगती है। साथ ही हम यहाँ पे बाकी के पीसेस भी फ्राई कर लेते हैं। तो यहाँ पे हमारी सारी जो फ़िश है वो फ्राई हो चुकी है। अब जो बचा हुआ तेल है अगर आपको ज़्यादा लगे तो इसमें से कम कर सकते हैं, नहीं तो इसी में आपको डालना है हाफ़ टी स्पून मेथी दाना। मेथी दाना को हल्का सा फ्राई करेंगे गोल्डन ब्राउन होने तक, जलाना नहीं है, नहीं तो कड़वा हो जाएगा। अभी जो पेस्ट हमने बना के रखा था ये पेस्ट हम इसमें ऐड कर देंगे। अब इसके अंदर हम कुछ मसाले डालेंगे। तो यहाँ पे पहले जो मसाला लगा हुआ था जार में वो हमने पानी डाल के उसे निकाल लिया है और वो भी डाल दिया है। साथ में हम नमक डालेंगे, नमक ध्यान से डालिएगा क्योंकि ऑलरेडी हमने फ़िश में भी नमक डाला था। तो यहाँ पे टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक डाल दिया है। अब इस मसाले को काफ़ी अच्छे से भूनना है। जितना अच्छे से मसाले को भूनेंगे ना उतना अच्छा टेस्ट आएगा, उतना अच्छा कलर आएगा। तो यहाँ पे हम इसे हाई फ्लेम पे ही भून रहे हैं और बहुत जल्दी ये भून जाएगा हाई फ्लेम पे। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं अभी मसाला भुना नहीं है, इसे भूनने देते हैं तो पाँच सात मिनट आराम से लग जाएंगे। अब मैं इसमें एक टीस्पून देगी मिर्च डाल रही हूँ। देगी मिर्च से बहुत ही अच्छा कलर आएगा। आप इसकी जगह कश्मीरी मिर्च का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। मसाले को और अच्छे से भूनेंगे जब तक कि इसके ऊपर तेल ना नज़र आने लगे। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं मसाले के ऊपर तेल नज़र आ रहा है, इसका मतलब मसाला बहुत अच्छे से भुन गया है। अब इसमें हम दो गिलास के करीब पानी ऐड कर देंगे। जितनी आपको ग्रेवी रखनी है उसके हिसाब से आपको पानी ऐड करना है। तो मैं थोड़ी पतली रखूँगी, बहुत ज़्यादा गाढ़ी नहीं रखने वाली हूँ क्योंकि फ़िश को जब हम रखते हैं ना तो वैसे भी जो ग्रेवी होती है गाढ़ी हो जाती है। तो यहाँ पे दो गिलास के करीब हमने पानी डाल दिया है। एक टीस्पून यहाँ पे मैं अमचूर पाउडर ऐड करूँगी क्योंकि हल्की सी खटास fish curry में बहुत अच्छी लगती है। तो यहाँ पे कोई हम टमाटर, प्याज, अदरक का इस्तेमाल नहीं कर रहे, बिल्कुल हटके रेसिपी है। तो यहाँ पे देखिए काफ़ी अच्छे से उबाल आ गया है, जो हमारा मसाला है वो पक चुका है। अब इसके अंदर ये फ़िश डाल देंगे जो हमने फ्राई करके रखी हुई थी।
तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कितनी क्रिस्पी फ़िश हमने फ्राई की है और ये जब ग्रेवी में जाती है ना तो सॉफ्ट नहीं पड़ती और पीसेस टूटते नहीं हैं और fish curry खाने में बहुत लाजवाब लगती है। सिर्फ पाँच मिनट इसे आपको पकाना है फ़िश डालने के बाद। ज़्यादा पकाएंगे तो फ़िश के पीसेस टूट जाएंगे, इसलिए सिर्फ पाँच मिनट पकाएं। पाँच मिनट में हमारी fish curry रेडी है। ऊपर से डालेंगे हरा धनिया और ये देखिए कितनी मज़ेदार हमारी fish curry रेडी हो चुकी है। एकदम चटपटी स्पाइसी कलर देख के ही आपको समझ में आ रहा होगा कि कैसी बनी है। बहुत ही लाजवाब ग्रेवी भी देख सकते हैं, बहुत पतली भी नहीं है, बहुत गाढ़ी भी नहीं है और पीसेस भी बिल्कुल नहीं टूटे, एकदम साबुत पीसेस हैं। बहुत लाजवाब लगती है मेरी फैमिली को और मुझे तो ये बहुत पसंद आई और इसे मैं बार बार बनवाने वाली हूँ इस तरीके से। तो अगर आप इस तरह की और भी रेसिपीज़ देखना चाहते हैं तो कमेंट करके बताइएगा, मैं आपके साथ और भी Bihari style recipe share करने वाली हूँ। अब जिस जिसको इस fish curry को देख के मुंह में पानी आ गया है, फटाफट जाइए किचन में और इसे बनाइए और लिख के बताइए कि आपको ये fish curry कैसी लगी। दूसरों के साथ शेयर करना बिल्कुल मत भूलिएगा ताकि और लोग भी इसको ट्राई करें और इसका मज़ा लें। और आगे क्या देखना चाहते हैं ये भी लिख के ज़रूर बताइएगा। आप थोड़ा सा आइडिया हो जाता है कि आप क्या पसंद करते हैं, कौन सी रेसिपी देखना चाहते हैं, तो मुझे भी बनाने में आसानी होती है। तो अगर नॉनवेज देखना चाहते हैं तो नॉनवेज लिख के बताइए क्या देखना चाहते हैं। अगर वेज में कुछ स्पेशल देखना चाहते हैं तो वो लिख के बता सकते हैं। तो मैं पूरी कोशिश करती हूँ कि मैं आपकी जो डिमांड है उसे पूरा करने की। तो वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कर दीजिएगा, दूसरों के साथ शेयर करिएगा, कमेंट करना बिल्कुल मत भूलिएगा और चैनल पे पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब किए बगैर तो बिल्कुल मत जाइएगा। साथ ही नोटिफिकेशन बेल को भी ऑन कर दीजिएगा ताकि आपको मेरी वीडियो का नोटिफिकेशन टाइम टू टाइम मिले।